यहां पे आपको कॉलेज उनिवर्सिटी युजी सी एंड हायर एजुकेशन से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट और न्यूस मिलते ही रहते हैं तो आज जैसा कि आप लोग खमनेल में देखी चुके हैं कि परिच्छा सिंपल प्रेजेंटेशन मोड में नहीं आज की चार बड़ी न्यूस एक साथ तो हाँ चलिए आज अपने इस रिंखला को आगे बढ़ाते हुए वीडियो को देश सुरू करते हैं बिना देर किये हुए मगर उसके पहले अगर आपने मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किया है नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन और कटेगरी में ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन अपने मुबाइल स्क्रिन पर मिलती रह नए तरीकों से परिच्छा आयोजित करने की संभावना पर अपना रुक इसपस्ट करने को कहा था यूजिसी ने कहा कि परिच्छा ऑनलाइन या ओफलाइन या मिक्स्ट मोड में हो सकती है या ली जा सकती है मगर सिंपल प्रेसेंटेशन मोड में नहीं क्यूंकि मैं बद्ध होनी चाहिए नेक्स्ट यहां पे आप देख सकते हैं युजी सी एक्जाम गाइडलाइन 2020 आयोग ने दायर किया था पचास पन्नों का हलफ नामा सीउ सेना की युवा शाखा युवा सेना दायर याची काउं सहित युजी सी ने पचास पन्नों का एक हलफ नामा दायर किया था जिसमें लगातार कोरोना वायरस के बीच सितंबर में परिच्छा युजित करने के लिए 6 जुलाई को जारी अपने दिसा निर्देशों को चु युजी सी और AICTE के दिसा निर्देशों के मताबिक मार्क्स दिये गए हैं नेक्स्ट युजी सी एक्जाम गाइडलाइन 2020 लाइव जीवन और स्वास्त का मामला तयार नहीं ये राज्य अब इसे एक मनू सिंग्वी ने जो इस मामले में एक कानून के छात्र की भूमिका म में हैं उन्होंने एसी को सुनवाई में बताया कि यह जीवन और स्वास्त का मामला है उन्होंने कहा कि महरास्ट पश्रिम बंगाल राजस्थान और ओडिसा जैसे राज्य ने परिच्छा आयोजित नहीं करने का फैसला किया है तो यह थी चार आज की लिटेस्ट थैंक यू सो माच टेक्यर आल आफ यू बाबाय थैंक यू सो माच टेक्यर आल आफ यू बाबाय